हेलो एवरीवन, आज फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel Eklavya academy Meerut में स्वागत है। आज इसी के साथ होम साइंस के फिर से कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस आप सभी के लिए लेकर आए हैं। तो चलिए देखते हैं हमारी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कैसी चल रही है। आज का जो हमारा सेशन होगा इसमें जो क्वेश्चंस का लेवल है वो बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है और बहुत ज़्यादा ईजी नहीं है। कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स भी बताए गए हैं जिन्हें आप अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा। चलिए इसी के साथ हम अपना फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन दिया है, संक्रामक रोग किसे कहते हैं? तो बच्चों क्या पूछा है कि इसमें संक्रामक रोग किसे कहा जाता है। फर्स्ट है हमारा संक्रामक रोग किसे कहते हैं। तो देखिए इसमें क्या ऑप्शन दिया है। पहला ऑप्शन है वायु द्वारा फैलने वाला रोग, जल द्वारा फैलने वाला रोग, थर्ड है रोगाणुओं के संक्रमण से होने वाला रोग, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो बच्चों जैसा आपको पता है कि जो संक्रामक रोग होते हैं ये दूषित वायु या दूषित भोजन या दूषित जल हम जब ग्रहण करते हैं तो जो रोग रोगाणु होते हैं वो हमारे शरीर में प्रवेश कर जाते हैं और वो एक प्रकार का संक्रमण फैला देते हैं। तो ये जो संक्रामक रोग होते हैं ये दूषित जो वायु होती है अगर इसमें व्यक्ति सांस लेता है तो श्वास के माध्यम से वो हमारे शरीर के अंदर चले जाते हैं और रोगाणु उत्पन्न कर देते हैं, जिससे जो व्यक्ति होता है वो रोगी हो जाता है। तो इसका जो हमारा आंसर हो जाएगा वो है रोगाणुओं के संक्रमण से होने वाला रोग। मतलब जब रोगाणु होते हैं हमारे शरीर में प्रवेश कर जाते हैं तो वो क्या होता है, एक प्रकार का संक्रमण फैला देते हैं जिससे हमारा जो शरीर है वो संक्रमित हो जाता है। तो इसका आंसर होगा कि रोगाणुओं के संक्रमण से होने वाला रोग। नेक्स्ट है हमारा शरीर की रोगों से मुकाबला करने की शक्ति को कहते हैं। तो बच्चों पूछा है कि जो शरीर की रोगों से मुकाबला करने की शक्ति होती है उसे क्या कहा जाता है। देखते हैं क्या ऑप्शन दिए हैं, रोग प्रतिरोधक क्षमता, निसंक्रमण, जीवनदायी क्षमता और आवश्यक शक्ति। तो बच्चों जो रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है, मतलब किसी भी रोग से लड़ने की हमारी शरीर की जो क्षमता होती है वो होती है हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा कि शरीर की रोगों से मुकाबला करने की जो शक्ति होती है उसे रोग प्रतिरोधक क्षमता कहा जाता है। और बच्चों इसमें सेकंड ऑप्शन दिया है निसंक्रमण। तो <clears throat> निसंक्रमण क्या होता है कि किसी भी संक्रमण को या जब हमारे शरीर में रोगाणु प्रवेश कर जाते हैं तो उनसे बचने के लिए हम जो भी साधन या जो भी दवाइयों का प्रयोग करते हैं वो हमारा निसंक्रमण होता है। मतलब संक्रमण को नष्ट करना वो हमारा कहलाता है निसंक्रमण। अगला क्वेश्चन है हमारा, तपेदिक एक संक्रामक रोग है, यह फैलता है। तो बच्चों इसमें तपेदिक के बारे में पूछा है कि ये एक संक्रामक रोग है, यह फैलता है किसके द्वारा? वायु के द्वारा, कीटों के द्वारा, छूने से या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो बच्चों जो तपेदिक होता है आप सबको पता है कि ये वायु के द्वारा फैलता है, इसका जो आंसर होगा वो होगा वायु के द्वारा। और कीटों के द्वारा आपको पता है कि प्लेग रोग होता है, छूने से हमारा इन्फ्लुएंजा हो जाता है। तो जो तपेदिक एक रोग होता है इसका जो वायरस होता है इसे कहा जाता है, इसके जो वायरस का नाम है वो है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, ये इसके रोगाणु का नाम है। और बच्चों पता है जो तपेदिक रोग होता है प्राचीन समय में माना जाता है कि जो एक तपेदिक रोग है ये धनी वर्ग में ज्यादा होता था, यानी कि राजाओं के परिवार में ज्यादा होता था, इसलिए एक इसका अन्य नाम भी रखा गया है जो जब जिसे कहा जाता है, अन्य नाम है इसका राज्य क्षमा। ये तपेदिक का एक अन्य नाम है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पुराने समय में जो धनी वर्ग में जो रोग फैलता था उसे क्या कहा जाता है, तो आप कंफ्यूजन ना हो, अगर राज्य क्षमा लिखा हुआ है तो वो तपेदिक ही है। और इसका एक अन्य नाम है क्षय रोग, क्षय रोग के नाम से भी इसे पुकारा जाता है। इसका मतलब होता है कि जब इसके रोगाणु हमारे शरीर में प्रवेश कर जाते हैं तो हमारे शरीर का धीरे-धीरे क्षय होने लगता है, तो हमारा शरीर क्या होता है, कमजोर होने लगता है। इसकी अंतिम अवस्था तो ऐसी होती है अगर इसका समय से उपचार न किया जाए तो व्यक्ति की मृत्यु भी हो जाती है, इसलिए इसका समय से ही उपचार करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है हमारा, वायु की अशुद्धि का वैज्ञानिक कारण क्या है? तो बच्चों जो वायु की अशुद्धि का जो वैज्ञानिक कारण पूछा है इसमें दो कारण होते हैं। पहला होता है वायु में उपस्थित अतिरिक्त रासायनिक पदार्थ और सेकंड है वायु में उपस्थित भौतिक कारकों में परिवर्तन। तो बच्चों ये दोनों ही ऑप्शन इसके बिल्कुल ठीक है कि जो वायु की अशुद्धि का वैज्ञानिक कारण है ये हमारे दोनों ही होते हैं, तो इसका थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही है कि ये दोनों ही ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में वायु द्वारा फैलने वाला रोग कौन सा है? तो बच्चों आपको पता है कि जो वायु के द्वारा एक हमने अभी लास्ट क्वेश्चन में तपेदिक पढ़ा था, इसमें चेचक दिया है, हैजा है, मियादी बुखार है, पेचिस है। तो वायु द्वारा जो फैलने वाला रोग है एक चेचक है, तपेदिक हमने भी लास्ट क्वेश्चन में किया। हैजा, मियादी बुखार और पेचिस जो है ये दूषित भोजन या दूषित जल ग्रहण करने से होते हैं। इसके अलावा जो वायु द्वारा फैलने वाले रोग हैं वो है चेचक है, एक है हमारा खसरा, एक है हमारा कर्णफेर और है हमारा डिप्थीरिया, इन्फ्लुएंजा। ये सभी रोग भी हमारे वायु के द्वारा फैलने वाले रोग हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा रोग वायु द्वारा फैलने वाला नहीं है? तो बच्चों अभी मैंने लास्ट में बताया था कि एक चेचक होता है, इन्फ्लुएंजा भी है, डिप्थीरिया है, और जो हैजा होता है ये हमारा दूषित भोजन या दूषित जल ग्रहण करने से होता है। और जो हैजा का जीवाणु होता है, हैजा के जीवाणु का नाम होता है जिसके कारण से ये फैलता है, वो है हमारा विब्रियो कॉलरा। ये हैजा के फैलने का कारण है। अगला क्वेश्चन है हमारा, चेचक का रोग होता है। तो बच्चों चेचक जो होता है ये वायु के द्वारा फैलता है। तो जो इसका विषाणु होते हैं वो वायु के द्वारा हमारे शरीर में प्रवेश कर जाते हैं और जो <clears throat> व्यक्ति है उसके शरीर में संक्रमण पैदा कर देते हैं। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो चेचक का रोग होता है। बच्चों इसमें ऑप्शन दिया है जीवाणुओं के द्वारा, विषाणुओं के द्वारा, वायु के भौतिक गुणों द्वारा या किसी के द्वारा नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा चेचक का रोग होता है विषाणुओं के द्वारा। और बच्चों जो इसके विषाणु का नाम है वो है कि कौन सा विषाणु होता है जिसके कारण से ये चेचक रोग हो जाता है। इसके विषाणु का नाम है वेरियोला वायरस। क्या नाम है इसके विषाणु का? वेरियोला वायरस। बच्चों चेचक में क्या होता है, ये एक भयानक बीमारी है जो ज़्यादातर छोटे बच्चों में हो जाती है। और इसमें क्या होता है कि शरीर में लाल लाल दाने हो जाते हैं और जो बच्चा होता है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है, उसे बेचैनी हो जाती है। इसका जो संप्राप्ति काल होता है चेचक रोग का वो 10 से 12 दिन होता है। मतलब 10 से 12 दिन जो उसके लाल लाल दाने होते हैं वो सूखने लगते हैं, उन पर खुरंट जमने लगता है और वो खुरंट धीरे धीरे हटने लगता है। <coughs> अगला क्वेश्चन है हमारा, खसरा रोग के मुख्य लक्षण हैं। तो बच्चों इसमें खसरा रोग पूछा है। खसरा रोग होता है, ये भी चेचक के समान ही होता है। इसमें क्या होता है, गले और नाक से स्राव उत्पन्न होना, सिर दर्द व बुखार होना, माथे व मुंह पे दाने निकलना, ये इसका जो संक्रमण होता है वो भी वायु के द्वारा होता है। मतलब जो दूषित वायु में जो रोग होते हैं वो दूषित वायु के कारण हमारे शरीर में एंटर कर जाते हैं और क्या होता है कि इसके जो रोग है, रोगाणु हैं वो हमारे गले की श्लेष्मा और नाक के स्राव में उत्पन्न होते हैं। तो सिर दर्द, बुखार होना, ये सभी जो होते हैं हमारे खसरा के ही लक्षण होते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा रोग अब भारतवर्ष में नहीं पाया जाता? तो बच्चों इसमें पूछा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अब ऐसा कौन सा रोग है जो भारतवर्ष में नहीं पाया जाता। तो अब एक ये हमारा चेचक है कि अब इस पे जो हमारे चिकित्सक हैं, जो हमारे वैज्ञानिक हैं, उन्होंने पूरे साधन इन, इसको इससे बचने के लिए जुटा लिए हैं। तो एक एक चेचक ऐसा रोग हो गया है जो एक या दो परसेंट ही हमारे भारतवर्ष में पाया जाता है, बाकी अब ये समाप्ति की तरफ ही है भारतवर्ष में, अब इसकी कोई ज़्यादा नहीं देखा जाता। अगला क्वेश्चन है हमारा, बीसीजी का टीका किस रोग का उपाय है? तो बच्चों आपको पता है कि जो बीसीजी का टीका है वो तपेदिक से, क्षय रोग से या राज्य क्षमा से बचने के लिए लगाया जाता है। और जो ये बीसीजी का <clears throat> टीका होता है, देखिए इसमें ऑप्शन में दिया है क्षय रोग, इससे बचने के लिए लगाया जाता है। बीसीजी का जो टीका होता है वो नवजात शिशु के जन्म के पहले हफ्ते में लगाया जाता है और इसकी जो फुल फॉर्म होती है वो होती है बैसिलस कैलमेट गुएरिन। तो बच्चों एग्जाम में आपसे इसकी फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है कि बीसीजी की फुल फॉर्म क्या होती है, तो आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। बैसिलस कैलमेट गुएरिन बीसीजी की फुल फॉर्म होती है और इससे इसका जो टीका है वो क्षय रोग यानी तपेदिक से बचाव के लिए लगाया जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, वर्तमान युग में तपेदिक से कम लोग मरते हैं। तो इसमें पूछा है कि वर्तमान में जो तपेदिक रोग है इससे कम लोग मरते हैं, इसके पीछे का कारण क्या है? तो बच्चों पहला ऑप्शन दिया है कि अब यह रोग असाध्य नहीं है, रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ गई है, रोगी को पौष्टिक भोजन दिया जाता है। तो बच्चों इसका जो आंसर होगा वो होगा कि अब यह रोग असाध्य नहीं है, क्योंकि हमारे जो चिकित्सक हैं उन्होंने इससे बचने के लिए बहुत सारे साधन और दवाइयां उपलब्ध कर ली हैं। तो अब ये जो रोग होता है ये एक असाध्य रोग है, मतलब अगर किसी के शरीर में इसके रोगाणु प्रवेश भी कर जाते हैं, अगर उसे समय से उसे सही ट्रीटमेंट मिल जाए तो वह व्यक्ति आराम से ठीक हो जाता है।
अगला क्वेश्चन है हमारा, चेचक का संप्राप्ति काल क्या होता है? तो बच्चों जो चेचक का संप्राप्ति काल होता है वो होता है हमारे 10 से 12 दिन। मतलब 10 से 12 दिन बाद इसके जो लाल लाल दाने या लाल लाल चकत्ते हमारे शरीर पर हो जाते हैं वो सूखने लगते हैं और खुरंट बन के 10 से 12 दिन बाद वो झड़ने लगते हैं। चेचक के संप्राप्ति काल हो गया 10 से 12 दिन। और मैंने इसके अभी आपको विषाणु का नाम बताया था वेरियोला वायरस। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से चेचक के विषाणु का नाम है। तो बच्चों देखो विषाणु का नाम यहाँ पे हमसे क्वेश्चन में पूछा है। अभी मैंने आपको बताया था कि चेचक के विषाणु का नाम है वेरियोला वायरस। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, डिप्थीरिया मुख्य रूप से होता है सभी को, छोटे बच्चों को, केवल पुरुषों को या केवल स्त्रियों को? तो बच्चों जो डिप्थीरिया है वो ज्यादातर छोटे बच्चों में देखा जाता है। डिप्थीरिया पूछा है हमसे तो ये ज्यादातर क्या होता है कि छोटे बच्चों में पूछा जाता है। और जो इसका जो <clears throat> रोगाणु होता है वो भी वायु के द्वारा हमारे शरीर में प्रवेश करता है। और जो इसका रोगाणु होता है उसका नाम होता है बच्चों, इसका जो वायरस है उसका नाम है कोरिनी बैक्टीरियम, कोरिनी बैक्टीरियम डिफ्थीरी। बच्चों ये इसके वायरस का नाम होता है। जब ये वायरस हमारे शरीर में एंटर कर जाता है तो एक प्रकार का संक्रमण फैला देता है, जिसके कारण बच्चों में ये डिप्थीरिया नामक रोग हो जाता है। और इसके बचाव के लिए क्या किया जाता है कि डिप्थीरिया बचाव के लिए डिप्थीरिया एंटीटॉक्सिन एंटीटॉक्सिन नामक इंजेक्शन रोगी को दिया जाता है, जिससे उसका धीरे-धीरे उपचार हो जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, डिप्थीरिया नामक रोग में होता है। तो बच्चों पूछा है कि जो डिप्थीरिया नामक रोग होता है इसके क्या लक्षण होते हैं। पहला दिया है कि लार ग्रंथियों में सूजन आ जाना, गले में झिल्ली बन जाना, चेहरे पे सूजन आ जाना या टॉन्सिल का बढ़ जाना। बच्चों तो जो डिप्थीरिया रोग होता है इसमें क्या होता है, एक गले में झिल्ली बन, बन जाती है। स्टार्टिंग में क्या होता है कि बच्चों को पता नहीं होता, उनको बार-बार खांसी होती है, उनके गले में दर्द शुरू हो जाता है।
दर्द के साथ साथ उनके गले में घाव हो जाता है। घाव के बाद बच्चों को तेज फीवर होने लगता है और इसकी जो अंतिम अवस्था होती है डिप्थीरिया की, उसमें क्या होता है कि गले में एक झिल्ली बन जाती है। तो इसका आंसर भी हमारा है गले में झिल्ली बन जाना। अगला क्वेश्चन है हमारा, जुकाम, छींके, खांसी तथा ज्वर किस मुख्य लक्षण है? तो बच्चों पूछा है कि जो जुकाम है, छींके हैं, खांसी है, ज्वर है, ये किस रोग के मुख्य लक्षण हैं? तो बच्चों आपको पता है कि इन्फ्लुएंजा है। इन्फ्लुएंजा में क्या होता है कि इसमें बहुत जल्दी जल्दी बच्चों को छींकें आती हैं, जुकाम हो जाता है, खांसी हो जाती है और इसमें बहुत तेज फीवर हो जाता है। मानो कि फीवर का जो टेम्परेचर होता है वो 102 डिग्री फ़ारेनहाइट से 104 डिग्री फ़ारेनहाइट तक हो जाता है। इसलिए शुरू में ही जैसे ही इसका पता चले हमें तुरंत चिकित्सक से इसके लिए परामर्श लेना चाहिए। अगला क्वेश्चन है हमारा, वस्त्र निर्माण की सबसे छोटी इकाई क्या है? तो बच्चों आपको पता है कि जो हमारा टेक्सटाइल है उसमें जो पहला जो हमारा पहला एक शब्द प्रक्रिया स्टार्ट होती है वो होती है हमारी वस्त्र से ही होती है। तो इसमें पूछा है कि वस्त्र निर्माण की सबसे छोटी इकाई क्या है? इसमें दिया है धागा, तंतु, कपास या ऊन। तो बच्चों आपको पता है कि जो वस्त्र निर्माण है इसमें सबसे छोटी इकाई है तंतु। तंतु वस्त्र निर्माण की सबसे छोटी इकाई होती है तंतु यानी रेशा, जिसे हम फाइबर कहते हैं। इसके बाद जो वस्त्र निर्माण की प्रक्रिया होती है वो चार चरणों में पूरी होती है। जो सबसे छोटी इकाई होती है उसमें होता है तंतु यानी रेशा। अगला होता है हमारा धागा या सूत्र, जिसे यार्न भी कहते हैं। अगला चरण होता है हमारा कपड़ा, जिसे फैब्रिक भी कहते हैं। जो हमारा इसका चौथा चरण होता है वो पहनने योग्य कपड़ा। तो बच्चों जो वस्त्र निर्माण की जो प्रक्रिया है वो हमारी चार चरणों में पूरी होती है। क्वेश्चन में हमसे पूछा था कि सबसे छोटी इकाई कौन सी है, तो इसका आंसर था तंतु। और इसके अगर चरण पूछे जाएं तो चार चरण होते हैं। वस्त्र निर्माण की जो प्रक्रिया है वो चार चरणों में पूरी होती है। जो पहला चरण है इसका वो होता है तंतु यानी रेशा, दूसरा होता है धागा यानी सूत्र जिसे हम यार्न भी कहते हैं, अगला होता है हमारा कपड़ा, फिर होता है हमारा पहनने योग्य कपड़ा। तो बच्चों जो इसमें थर्ड चरण होता है कपड़ा, यहाँ पे जो हमारा कपड़ा तैयार होता है मतलब जो सीधा करघे से निकलने वाला होता है वो हमारा पहनने योग्य कपड़ा नहीं होता।
उसका जो हम ज़्यादातर प्रयोग करते हैं वो बोरी, टाट या फिर कंबल बनाने में इसका प्रयोग करते हैं। इसके बाद क्या होता है कि अगले चरण में बहुत सारी वीविंग, स्पिनिंग और फिनिशिंग की जाती है। इसके बाद जो ये फैब्रिक होता है हमारे पहनने योग्य कपड़ा बनता है। तो ये हमारे चार चरण होते हैं टेक्सटाइल के, जिसके द्वारा एक फैब्रिक का निर्माण किया जाता है। <clears throat> चलिए इसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। तंतु मुख्य रूप से कितने प्रकार के होते हैं? तो बच्चों पूछा है कि जो ये तंतु हैं ये मुख्य रूप से कितने प्रकार के होते हैं? तो बच्चों जो तंतु होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। देखिए कौन कौन से होते हैं। पहला है हमारा फिलामेंट। अगर हमसे पूछता है कि तंतु कितने प्रकार के होते हैं तो फर्स्ट होता है हमारा फिलामेंट और सेकंड होता है हमारा स्टेपल। बच्चों जो ये फिलामेंट तंतु होते हैं ये क्या होते हैं? लंबे रेशे होते हैं और जो स्टेपल होते हैं ये हमारे छोटे रेशे होते हैं। बच्चों कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि फिलामेंट कैसे तंतु होते हैं, तो हमारे जो फिलामेंट होते हैं वो लंबे तंतु होते हैं और स्टेपल जो होते हैं छोटे तंतु होते हैं। इसी में फिलामेंट भी जो होते हैं ये हमारे टू टाइप्स के होते हैं। एक होता है हमारा एक रेशीय और सेकंड होता है हमारा बहुरेशीय। जो एक रेशीय होता है बच्चों, ये वाला जो तंतु होता है इसमें एक रेशा होता है, और जो बहुरेशीय इसमें बहुत सारे रेशे होते हैं, मतलब कि मल्टीपल इसमें रेशों का प्रयोग किया जाता है। उनमें ऐठन के द्वारा धागा तैयार किया जाता है, उसे करगे पे लगाकर उसके बाद हम वस्त्र निर्माण करते हैं। तो बच्चों ये तो हो गया कि तंतु मुख्य, इसमें पूछा था मुख्य रूप से कितने प्रकार के होते हैं, तो दो प्रकार के होते हैं। इसके अलावा अगर क्वेश्चन में दिया हो कि तंतु के प्राप्ति के स्रोत क्या होते हैं बच्चों, तो वो भी हमारे दो होते हैं। अगर प्राप्ति के आधार पर पूछा जाए कितने प्रकार के होते हैं, तो वो भी हमारे दो प्रकार के होते हैं। प्राप्ति आधार पर भी दो प्रकार के तंतु हैं। पहला होता है हमारा प्राकृतिक तंतु और सेकंड होता है हमारा कृत्रिम तंतु। ये हमारे तंतु के प्रकार हैं। अगर मुख्य रूप से पूछते हैं तो दो, ये भी दो प्रकार के हैं, फिलामेंट और स्टेपल हो गया। अगर प्राप्ति या स्रोत के आधार पर आपसे पूछा जाता है कि तंतु कितने प्रकार के होते हैं, तो बच्चों ये भी दो प्रकार के होते हैं, प्राकृतिक तंतु, कृत्रिम तंतु। अगला क्वेश्चन है हमारा, सूती वस्त्र के लिए तंतु किस स्रोत से प्राप्त किए जाते हैं? तो बच्चों इसमें पूछा है कि जो सूती वस्त्र के लिए तंतु है उनको प्राप्ति का स्रोत क्या होता है। तो बच्चों जो सूती वस्त्र है इसमें ऑप्शन में देखिए क्या दिया है, प्राणी जगत है, वनस्पति जगत है और रासायनिक तत्व है। तो बच्चों जो सूती वस्त्र के लिए तंतु का स्रोत होता है वो मुख्य रूप से वनस्पति तंतु होता है। इसमें क्या होता है कि वनस्पति जगत से हम सूती वस्त्रों के स्रोत को प्राप्त करते हैं। इसमें जो मुख्य तत्व होता है वो सेलुलोज होता है, जिससे हम वस्त्रों का निर्माण करते हैं। ये इसका आंसर है। लेकिन इसमें पूछ, इसमें अगला भी दिया है कि प्राणी जगत से, तो आपको पता है कि जो प्राणी जगत से है वो हम रेशम और ऊन प्राप्त करते हैं। रासायनिक तत्वों से हम नायलॉन और रेयन की प्राप्ति करते हैं। Thank you, thank you so much. अगर आज की क्लास आपको हमारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सभी तक पहुंच सके। Thank you.